वेल्कम फ्रेंड्स माइनेम इस निशान और आज हम देखेंगे कि फॉर्चुन सीटाडेल एप में हम अपना बैंक डिटेल्स कैसे क्या बाइंड करें यह हमारा फॉर्चुन सीटाडेल एप है कि देखिए मेरा अप्र है । औरinator वारष विड्योर विडियो विडियो में आप ने देखा हूंगा कैसे रजिस्टर करते हैं और कैसे अर्निंग करते हैं इस आप से आप जब बड्फरं की बात आती है तो आपको सबसे पहले अपना account number यहाँ पर bind करना होता है इसके लिए आपको अपने my page पर जाएके bank account पर क्लिक करना है यहाँ पर एक option आता है कि add your bank card वहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह से interface दिखेंगा यहाँ पर सबसे पहला option है कि आपका username बताया गया है तो अपना नाम डालना है यहाँ पर उसके बाद account number दोस्तो अकाउंट number डालते समय आप एक बार recheck कर लिजेंगा क्योंकि यहाँ पर correct number डालना जरूरी है मैं तो आपका सारा प्रेसा किसी और के account में transfer हो सकता है जैसे कि मेरा account number में एक बार चेक कर रहो यहाँ पर कुछ लिस्टेड बैंक है आप इसको स्क्रोल डाउल करेंगे तो जैसा यह मेरा SBI का account है तो मैं स्टेड बैंक पर क्लिक करके उसे confirm कर दीजिए इसके बाद IFC code यहाँ पर पूछ रहा है तो उस branch का IFC code आप ज़रूर डालिए और यह सारी चीजे होने के बाद आप एक बार रिचिक कर लिजे कि आपका जो account है वह account number आपके नाम से है और आपका account number एक बार चेक कर लिजे और IFC code यह सारी चीज चेक करने के बाद आप add button पर क्लिक कर दीजिए और add button पर क्लिक करने के बाद आपको password confirmation के लिए पूछता है तो आप यहाँ पर अपना password डालके उसे valid पर क्लिक कर दीजिए जैसा कि मैंने यहाँ पर password डाला है और यह validation पर क्लिक कर दीजिए यहाँ पर आप देख सकते है कि add bank card successfully का message आ गया है understand प्लिक करके डाटा से हो गया है अगर in case ऐसा कुछ लगता है कि आपका जो account number है गलत हो गया है तो आप modification में जाके उसके change कर सकते हैं इस तरह से आप अपना bank details यह अपना fortune citadel app से link कर सकते हैं thanks for watching this video आपको video related कुछ भी question हो तो comment section पर comment केजिए thanks